तो बच्चों Lord Krishna coaching centre के youtube चैनल पर आपका फिर से स्वागत है और आज हम टॉपिक लेकर आए हैं भारत में मनाए जाने वाले त्यौहार, ठीक है? यानी कि कौन से राज्य में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है? तो एक साइड में लिखेंगे हम त्यौहार और एक साइड में लिखेंगे उनके स्थान। यहाँ पर लिख दे रहे हैं त्यौहार और यहाँ पर स्थान, ठीक है, कि कौन से स्थान पर कौन सा त्योहार मनाया जाता है। तो बच्चों सबसे पहले हम देखेंगे पोंगल। ये हो गया हमारा पोंगल। तो कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है तमिलनाडु। कहाँ मनाया जाता है ये? तमिलनाडु। तो बच्चों अभी जैसे कि अभी आपने देखा था जो अभी गया है मकर संक्रांति, जिसको आप संक्रांत के नाम से जानते हो, तो यहाँ पे संक्रांत बोलते हैं उसे, ठीक है। और ये तमिलनाडु में वो ही त्योहार मनाया जाता है, सेम वही त्योहार होता है, ठीक है ना, उसी रूप से मनाया जाता है, लेकिन नाम चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर उसको क्या कहते हैं? मकर संक्रांति। और तमिलनाडु में उसे क्या कहा जाता है? पोंगल। क्या कहा जाता है? पोंगल। और बच्चों नेक्स्ट है हमारा ओनम। ओनम, ठीक है, ये कहाँ मनाया जाता है? केरल। ओनम कहाँ मनाया जाता है? केरल। और देखो मैं याद करने के लिए इसको आप लिख भी सकते हो यहाँ पर मकर संक्रांति, ठीक है, हमारे हरियाणा में उसको बोलते हैं मकर संक्रांति और आपके तमिलनाडु में उसको बोलते हैं पोंगल। और बच्चों आपको एक चीज़ और याद रखनी है, ये दोनों ही ये दोनों ही जो त्योहार हैं बहुत ज़्यादा फेमस हैं। ये क्वेश्चन यदि एग्जाम में यदि त्योहारों से रिलेटेड पूछा जाता है तो ज़्यादातर वो इनमें से आता है आपका पोंगल या ओनम। कौन सा पूछा जाता है? या तो पोंगल या ओनम। तो पोंगल कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में। और ओनम कहाँ मनाया जाता है? केरल में। नेक्स्ट है बच्चों कर्मा। जो नेक्स्ट त्योहार है आपका वो कौन सा है? कर्मा। कर्मा कहाँ मनाया जाता है बच्चों? ये मनाया जाता है झारखंड में, ठीक है। कहाँ मनाया जाता है? झारखंड में। नेक्स्ट है आपका सरहुल। नेक्स्ट कौन सा है? सरहुल। सरहुल भी कहाँ मनाया जाता है? झार झारखंड, ठीक है। तो देखो बच्चों कैसे याद रखोगे, कर्मा सरहुल। मैंने क्यों ये दोनों एक साथ लिखे हैं आपके पास कि ताकि आपको दोनों एक साथ एक ही लाइन में इनको दोनों को याद रख सको, ठीक है। जैसे कि कर्मा कुछ बनता है, सरहुल है भाई, सारा हुल्ला, ठीक है ना, सारा हल्ला आपका किस पर आधारित है? करम पर, ठीक है। किस पर आधारित है? करम पर। कहाँ जाकर? झारखंड में। कहाँ जाकर? झारखंड में। तो दोनों त्योहार आपको एक साथ याद रखने हैं, कर्मा और सरहुल। साराहुल करम पर है, यानी कि सरहुल और कर्मा दोनों त्योहार कहाँ मनाए जाते हैं? झारखंड में। अब देखिए एक एक जो त्योहार है हमारा वो वो है पपेटी।
कौन सा त्योहार है ये? पपेटी। अब देखिए धर्म पर आधारित है, ठीक है ना, ये इसका कोई प्रॉपर स्थान नहीं है। कौन से धर्म पर है ये? पारसी। ये जो पारसी लोग रहते हैं वो इसको मनाते हैं, भले वो कहीं भी रहते हों, उनका जो मेन त्योहार है वो कौन सा है? पपेटी। कौन सा है? पपेटी। तो पैसे पपेटी और पैसे पारसी, ठीक है। अब देखेंगे डांडिया, नेक्स्ट होगा हमारा डांडिया। तो बच्चों ये त्योहार भी पोंगल और ओनम की तरह इंपॉर्टेंट है। डांडिया कहाँ मनाया जाता है? गुजरात, ठीक है। कहाँ मनाया जाता है? गुजरात में। डांडिया कहाँ मनाया जाता है? गुजरात में। नेक्स्ट देखेंगे, चलो इनको देख लीजिए, इनकी स्क्रीन स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, इनको लिख भी सकते हो। पोंगल तमिलनाडु, ओनम केरल, कर्मा झारखंड, सरहुल झारखंड, पपेटी पारसियों का है और डांडिया है गुजरात। नेक्स्ट है बच्चों हमारा बैशाखी। तो बैशाखी कहाँ मनाया जाता है बच्चों? त्योहार बैशाखी, तो वो है त्योहार पंजाब का। बैशाखी कहाँ का है ये? पंजाब का, ठीक है। बैशाखी कहाँ का है? पंजाब का। नेक्स्ट है हमारा सलहपुल, ठीक है, सलहपुल उड़ीसा, सॉरी अलीगढ़। सलहपुल ये कहाँ मनाया जाता है? अलीगढ़, ठीक है। सलहपुल कहाँ मनाया जाता है? अलीगढ़ में। नेक्स्ट है हमारा बाबा गरिया पूजा, त्रिपुरा। बाबा गरिया पूजा त्रिपुरा, ठीक है। बाबा की पूजा कहाँ करी जाकर? त्रिपुरा में। बाबा की पूजा कहाँ करी? त्रिपुरा में। नेक्स्ट है हमारा जल्लीकट्टू, जल्लीकट्टू तमिलनाडु। जल्लीकट्टी, जल्लीकट्टू थोड़ा नाम अटपटा है, ठीक है। कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में। अब देखो बच्चों इसमें क्या होता है, इस त्योहार में इंसानों से बेलों से, बेल समझते हो ना, लोहे की जो बेल होती है जिनसे पशुओं को बांधा जाता है, उन बेलों से आपस में लड़ाई करवा जा करवाई जाती है, ठीक है ना। इंसानों को मारने के लिए नहीं, वो एक मेला होता है, ठीक है। हर मेले का कोई ना कोई अपना दायित्व होता है, ठीक है ना। तो उस मेले के अंदर क्या होता है, इंसान मतलब आपस में वो किससे लड़ाई करते हैं, वो बेलों से लड़ाई करते हैं। नेक्स्ट है आपका लोसांग, लोसांग, ठीक है। तो कहाँ मनाया जाता है? सिक्किम। लोसांग कहाँ का फेमस त्योहार है? सिक्किम का। नेक्स्ट है हमारा युगादी। युगादी तो बच्चों ये कहाँ का है? गुजरात का। तो कैसे याद रखोगे? ठीक है, कैसे याद रखोगे? युग गुजर गए, ठीक है ना। कैसे याद रखोगे? युग गुजर गए कि भाई क्या युग गुजर गए, तो युगादी गुजरात, युगादी गुजरात, गुजरात। एक है आपका उगादी। उगादी बच्चों वो कहाँ का है? वो है कर्नाटक का। उगादी ये कहाँ का है? ये है कर्नाटक, ठीक है। युग गुजर गए, युग गुजर गए और करण ऊक गया, ठीक है, करण ऊक गया। तो उगादी कर्नाटक, युगादी गुजरात। अब है चपचार कूट। चपचार कूट कहाँ का है? चपचार कूट कहाँ का है? सिक्किम का, ठीक है ना। चुपचाप कूट कहाँ भैया, कहाँ ले जाकर? सिक्किम ले जाकर, ठीक है। तो चपचार कूट सिक्किम, ठीक है, ये कहाँ का फेमस त्योहार है? सिक्किम का, चपचार कूट। अब नेक्स्ट है हमारा विशु। विशु केरल, बहुत प्यारा सा नाम है ना विशु, ठीक है। कहाँ का त्योहार है? केरल का। नेक्स्ट देखिए गुड़ी, गुड़ी बाबा, गुड़ी ये कहाँ का है? महाराष्ट्र। गुड़ी जो त्योहार है वो कहाँ मनाया जाता है? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है हमारा हरेला। हरेला उत्तराखंड, हरेला उत्तराखंड, ठीक है। तो बच्चों इसमें क्या होता है? इसमें आ, हरेला, इसमें हरियाली की ज्यादा वो की गई है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जगन्नाथ रथ यात्रा उत्सव 2021। जगन्नाथ रथ यात्रा 2000, जगन्नाथ यात्रा उत्सव 2021, ठीक है। जगन्नाथ रथ यात्रा 2021। तो बच्चों एक बात याद रखना, इसको ये कहाँ मनाया जाता है मैं आपको बता दूंगी, थोड़ा करंट का क्वेश्चन है। 2021 में मनाया गया था, ये पूछा जा सकता है। पुरी, ठीक है, कहाँ पर मनाया गया था? पुरी। और पुरी कहाँ पर है हमारा? उड़ीसा। ठीक है, कहाँ पर है? उड़ीसा। और वहां पर एक मंदिर भी बहुत फेमस है ना पुरी में, ठीक है ना, जगन्नाथपुरी के नाम से, ठीक है, मंदिर है, बहुत फेमस मंदिर है, उड़ीसा में है। नेक्स्ट देखेंगे हम बोनालू। बोला बोनालू कहाँ मनाया जाता है बच्चों? तेलंगाना। बोनालू ये कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना। ठीक है, बोनालू तेलंगाना। ठीक है, इसमें देखिए, इसमें किसकी पूजा होती है? इसमें ये हिंदू त्योहार है और इसमें महाकाली की पूजा होती है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा योशांग। योशांग ये कहाँ मनाया जाता है? मणिपुर। योशांग कहाँ का फेमस त्योहार है? मणिपुर। अच्छा, आप मुझे ये बताइए, आपके जो फेमस त्योहार हैं, आपके जो पवित्र त्योहार हैं, वो कौन-कौन से हैं? तो बच्चों तीन को आप ज़्यादा मानते हो ना, होली है, दीपावली है, रक्षाबंधन है। तो देखो बच्चों, ये भी उन्हीं में से एक है, ये भी उन्हीं में से एक है, जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट नंबर पर बताया था मकर संक्रांति के बारे में, ठीक है ना। कौन सा था? पोंगल। पोंगल था ना, आप जानते हो? आप हरियाणा में पोंगल मनाते हो? मनाते हो नहीं मनाते हो? मनाते हो, ठीक है ना। लेकिन आपने उसका नाम चेंज कर रखा है, अब आपने कर रखा है या फिर तमिलनाडु वालों ने कर रखा है, लेकिन त्योहार एक ही है हमारा, ठीक है ना। उसी प्रकार से ये जो योशांग है, ये क्या है हमारा? होली। कौन सा त्योहार है बच्चों? होली, ठीक है ना। लेकिन मणिपुर में इसको किस नाम से मनाते हैं? योशांग के नाम से। किस नाम से मनाते हैं? योशांग के नाम से। अब नेक्स्ट है हमारा शिगमो। शिगमो तो ये मनाया जाता है गोवा। कहाँ का त्योहार है ये? गोवा। कब मनाया जाता है ये? जब धान की कटाई होती है ना, नवंबर के महीने में होती है ना, तो उस समय जब धानों की कटाई शुरू होती है तो ये बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, ठीक है ना, बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कला महोत्सव। कला महोत्सव तो ये कहाँ मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश में, यानी कि यूपी में, ठीक है, उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी। तो कला, इसमें कोई ना कोई कला प्रदर्शित की जाती है। तो क्या किया जाता है इसमें? रेशे, ठीक है ना, रेशे से बनाए जाते हैं सामान, जैसे कि आपके कपड़े हैं, चप्पल है, कोई भी घर का सामान है डेकोरेशन का, तो वो सारे किसके बने हुए हैं? रेशे में। तो उन चीज़ों की वहाँ पर बिक्री होती है और बहुत ही बड़ा मेला लगाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव।
अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव। तो कहाँ का त्योहार है बच्चों ये? ये है हरियाणा। कहाँ मनाया जाता है ये? हरियाणा में, ठीक है ना। और इसमें क्या होता है? इसमें माँ सरस्वती की पूजा होती है। नेक्स्ट है हमारा आदिपुरम, ठीक है, कौन सा है? आदिपुरम। आदिपुरम ये कहाँ मनाया जाता है? ये मनाया जाता है तमिलनाडु। आदिपुरम त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु। तो ये है आपके बहुत ही फेमस फेमस त्योहार, ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिए, बोनालू कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना, ठीक है ना। आपके कौन से नंबर का स्टेट है? वो लास्ट का है ना, तेलंगाना। योशांग मणिपुर, ठीक है ना। होली का दूसरा नाम भी यदि पूछा जाए तो क्या होगा? योशांग, ठीक है। बहुत पवित्र त्योहार है आपका, मणिपुर में मनाया जाता है ये योशांग के नाम से। शिगमो गोवा में, शिगमो कहाँ मनाया जाता है? गोवा में, ठीक है। जब धानों की कटाई शुरू हो जाती है तो उस समय बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है ये। कला महोत्सव उत्तर प्रदेश में, इसमें यदि पूछा जाए कि कला महोत्सव में क्या होता है, ठीक है, उसकी विशेषता पूछ ली जाए तो उसमें रेशे के सामान बना बनाकर बेचे जाते हैं, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव ये, ये कहाँ का है? हमारे राज्य का है, हरियाणा का है, ठीक है। और हरियाणा का भी पूछा जा सकता है, हरियाणा का प्रसिद्ध त्योहार यदि पूछा जाए तो क्या है वो? अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव आदिपुरम, ठीक है। आदिपुरम ये कहाँ का है? तमिलनाडु का। तो उसी प्रकार से आ, चलो मेले मैं आपको किसी दिन फिर करवा दूंगी और दूसरी वीडियो में लेकर आएंगे हम भारत के प्रसिद्ध मेले। तो बच्चों इनको अच्छे से याद करें, एग्जाम में पूछे जाते हैं। धन्यवाद।